हमारे पास इस विश्म में टीया देया है अब वायर फ्रेजिस्टेंस 15 ओम इस बेंट टू फॉर्म रेडल रहेट सदन ए बीसी डी ए फ़े तो महरे पास यह ए बीसी डी ए फ़े जो एक है सदन बन रहा है उससर टोटल रेजिस्टेंस दिया हुआ है विजिस 15 ओम फांड दिए इत्रूविलेंट रेजिस्टेंस ऑफ दी लूप बिटूइन दिपॉइंट फॉर्स पार्ट में एसे बी और बी पार्ट है अपने पास एसे सी और जो ची पार्ट है वह है एटू डी सभी है सबसे पहले हम यह एक सॉल्ट पर देते हैं क्या है में सॉल्ट होना तो तोटल रेजिस्टेंस दिया हुआ है वो इतना दिया हुआ है मेरे पास 15 ओम है यह 15 ओम है इन सभी छे रेजिस्टेंस है उन्हें जब आपस में यूस्ट यह जाता है तो 15 ओम हमारे पास फाइनल रेजिस्टेंस है बेसिलिस आर एक्टिविलेंट मान सकते हो तुम इसे सही है बट इन सभी रहा अज़र मैं इंडिवीजिल रेजिस्टेंस बताना चाहता हूं सो मुझे पता है जो आर होता है अपने पास वह होता है रो एल बाई ए सही है सो मतलब यह हुआ जो इस्टेंस डेरेटली लेंथ पर प्रपोर्शनल है सो अज़र मैं बताना चाहता हूं आर इंडिवीजिल सो मुझे इसे नंबर ओफ लेंद से या बैसिकली जो नंबर ओफ वायर से हैं बैसिकली लेंद हमारे पास हैट से रहना है तो एल टेवलिव छे हो रही है उसे डिव लेते हैं उसे यह जितना वाज़रा फिफटीन बाई जितना वाज़र यह से ओ मुझे तो मुझे तो मैं यही वेल्यूस रहने वाला हूं सब्सक्राइब इस टोशन में चैनल यह है जितने भी आप तो यहां पर वैल्यूस बोले जाते हैं उनके बीच में जो पॉइंट आ भी रेजिस्टेंस आने वाले हैं उनको वो जितने भी रिमेन रेजिस्टेंस हैं उनके विद रिस्पेक्ट टू पैरलर होने वाले हैं बस इतना याद रहना दिरो हमें इस पॉइंट तेले बोला है तो मान लेते हैं यह पॉइंट अपने पास यह वाला रेजिस्टेंस आ है वह आपस मैं अलटश सीरीज में है यह यह आपस में यह पर अलटश सीरीज में है यह पूरे दिस्टेंस आपस में चैसे हैं अलड सीरीज में है सजह तुम यह डिफरेंट सीरीस में है तो इन्हें सॉल्फ ठरनेंटर बाद यह पैरलर हो जाए है सब्सक्राइब सु मैं सीधा rei ट्रिविलेंट बता देते हूं तो इनीद चाहे है strive horribly tरे और फाइफ टैप्स अफ़ और ूंन और यहां पर आपर त्यार के सह, आर इंडीज्विज्व लूज और यह भी आ इतने पास यह भी अब यह दोनों एड़ दोसरी त्या होजे पैरलल तो तुम्हारे पास जो सट्ट्रीर डाइड्राम है यह ऐसा बन जाए था यह यहां पर और यह तुम्हारे पास फाइफ आर यहां पर तुम्हारे पास पोटेंशल हो जा समझे रहो तो माल लेते हैं कि यह अपने पास अब यह पैरलल हो जी अपने पास जो आर इक्ट्यूविलेंट आता है फोर पैरलल यह च्यों यह होता है आर वन इंटू आर तू डिवाड़ बाई आर वन प्लस आर टू सही है यह जितना होज़ा रहा फाइफ आर इंटू आर डिवाड़ भाई शिट्स आर सो यहां पर यह तै आए आर इंडिविज्वल 15 बाइस जइए अब इसे स्वाइब रड़ेते हैं सो यह हो जा रहा मेरे पास इसे जो बच्छा अपने पाँ पास फाइफ बैफ फोर आ जा तो जब इसे स्वाइब तो अपने पास अंसर आ जाना चाहिए तो यह अपने पास तो इसे जब आपने इतना यह हो जाना चाहिए यहां से जब यह वैल्यू हम सॉल्ट रहते हैं अपने पास तो यहां से अंसर हो जाना चाहिए टू तो पॉइंट यहां सवल्ट यह ऑज़े रहां मेरे पास तो यह वज़े आपने पास प्रूपने पास 25 और यह वज़े आपने पास 12 ऐसी चालपिशन एरर एडर होगी थी यहां पर एज़ू पॉइंट जीरो एड ओम सहीं हैं तो अपने पास फ़र्स्ट में तो इतना रिजिस्ट्ट आज आज वह इसी तरी तरी से भी पार्ट की तरफ चलते हैं इस पार्ट पार्ट में अपने पास क्या है एसे सी इस्ता मतलब यह हुआ जो रेजिस्टेंस एंहें आपस में टाई अप्टर लो और ज़ो अधर रेजिस्टेंस है यहां से लेखिए यहां तर इन्हें आपस में टाई अप कर दो यह सीरीज में है एक दूसरे टे यह सीरीज में है एक दूसरे टे तो बाद में जैसे हो रहे पैरलल इनके लिए जो और इंट्यू वेल्यू है वो इतना है और इंडिविज्वल और इंचे ले कितना हो ज़ए रहा है कि समझें यह सीरीज में तो सिंपली इन्हें आड चड़ दिया जिया है सीरीज में क्या हो जाते है आर बन प्लस आरटू आर सीरीज से फॉर्मला होना यह होजिए आपने पास यह वेले होजी आपने पास तो आर यह पने पास फोर टमसर और शो यह पारय नोब सो आर मैं इह ओ ये आपने पास हें पॉर आजी यह होजिए ऑगर्पने पास यह अमोल state कि अनिसरी जो nossas है यह हो जाए अपने पास 4 by 3 times R और R क्या है और इंडिविज्वल विच इस 15 by 6 सही है यह जितने पर आपने पास 5 पर यह जाए टू यह जाए थी तो यह जाए अपने पास 10 by 3 यह जितना हो जाए रहा हो जाए और attrivalent की value हो जाए थी 3.3334 ओ सही है अब इसी तरीर से हम अभी सी पार्ट भी स्वाल्व दर देते हैं कि सो अब इस पार्ट में भी हमें चाहर देना है इस पार्ट में हमें बताना है value a-c सही है सुरी ए टु डी सो यहां से ज़िए यहां दर सो चट से यहां से लिए अर इस रिज्स्टन्स दर इनने आपस में Schmidt ouse oh और जितना यह रिमेंब है इन्हें आपस महार में batter 2 सअफिए आप फिर से वही सिन्यरियों गार्लेल्हें दूसर है जा बचा अपने पास यह कि आपने पास ऐसे आहर है कि अधरी आई यह था अब यही पैरले में। आधर एक्ट रोगत ll ist 3R into 3R divided by Indian tradition which is 6R सही है अब इसे solve तर देते हैं हम तो यह होज़र आपने पास 2 यह होज़र आपने पास 3 by 2 into R क्या है 15 by 6 यह होज़र आपने पास 2 यह होज़र 15 by 4 ohm R equivalent so R equivalency value होज़री मेरे पास यहाँ से 3.75 ohm सही है तो इसी तरीचे से हमने इस तोशने तीनों ही पार्ट solve चर दिये हैं इससे असान solution और कहीं नहीं झाल